जय हिंद दोस्तों, कैसे आप लोग? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे। स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। जैसा कि आपको पता है कि आपकी अवध यूनिवर्सिटी ने एडमिशन ट्वेंटी ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव के लिए चौबीस पच्चीस सेशन के लिए एडमिशन फॉर्म जारी कर दिया है। एडमिशन लिंक भी एक्टिवेट हो चुका है, तो अगर आप चौबीस पच्चीस में एडमिशन लेना चाहते हैं तो काइंडली आप फॉर्म वहाँ से भर सकते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे एल एल बी और एल एल एम के बारे में। अगर आप एल एल बी और एल एल एम में एंट्रेंस एग्जाम देना चाहते हैं तो उसका सिलेबस क्या होगा, सवाल कैसे पूछे जाते हैं, और साथ ही साथ एक बार हम आउटलाइन देखेंगे। हमारे पास प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी है दोनों कोर्सेज की। आप चाहे एल एल बी की बात करें चाहे एल एल एम की बात करें तो एक नज़र डाल लेंगे आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे। मैं उसको सॉल्व नहीं करा पाऊंगा क्योंकि एल एल बी और एल एल एम का इतना मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ, मगर हम एक बार उस क्वेश्चन को देख लेंगे। सॉल्व हम किसी अगले वीडियो में वन बाई वन करके एल एल बी का पूरा प्रीवियस ईयर Question paper जो आपके एंट्रेंस एग्जाम में पूछा था और एल एल एम का पूरा प्रीवियस ईयर Question paper जो आपके एंट्रेंस एग्जाम में पूछा था उसको हम सॉल्व करेंगे किसी की हेल्प से, क्योंकि एल एल एम को तो मैं सॉल्व कर ही नहीं पाऊंगा। ठीक है, पहले हम देख लेते हैं कि आपका सिलेबस कैसा रहता है। ठीक है, तो देखिए अगर हम एल एल बी की बात करें, three years course L L B की हम बात करें तो आपके टोटल एक दो तीन चार पाँच छः सात, इन सात टॉपिक से सवाल पूछे जाते हैं, जिसमें इंग्लिश के बीस सवाल और हिंदी के बीस सवाल रहेंगे। टोटल आपके सौ नंबर के सवाल होते हैं, टोटल आपका सौ क्वेश्चन रहता है और टाइम अप्रॉक्स आपको दो घंटे मिलते हैं। I am not sure about the time, जब हम Question paper देखेंगे तो वहाँ पे मेंशन रहेगा तो देख लेंगे, वहाँ पे नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। इस तरीके से आपका सिलेबस इंग्लिश हिंदी के बीस बीस सवाल रहेंगे बीस नंबर के, और कंप्रहेंशंस रहेंगे और एनालिटिकल एबिलिटीज़ रहेगा और legal awareness and aptitude. Obviously बात है, आपको आपको कल को जजेस बनने वाले हैं, वकील, लॉयर, एडवोकेट बनने वाले हैं, तो आपके लीगल अवेयरनेस और एप्टीट्यूड और इंडियन पॉलिटी और जनरल नॉलेज, इस तरीके से आपसे सवाल पूछा जाता है। अगर हम एल एल एम के सिलेबस की बात करें तो ये सारे टर्म्स मेरे लिए नए होंगे क्योंकि मैंने कभी ना एल एल बी किया ना एल एल एम किया है। तो फिर भी अगर मैं बात करूं तो constitution law of law of India, obviously बात है, जो भी कॉन्स्टिट्यूशन लॉ है उसके बारे में सवाल आपसे L L M entrance exam में पूछा जाएगा। और ज्यूरिस्प्रूडेंस के बारे में पूछा जाएगा, law of contract, human rights, criminal law, public international law, administrative law, family law, environmental law और कंटेम्प्रेरी लीगल इश्यूज, इससे संबंधित आपके सवाल पूछे जाएंगे। अगर हम एल एल एम की बात करें, जो लोग मास्टर करना चाहते हैं लॉ से उनकी बात करें तो अब आइए एक नज़र हम डाल लेते हैं किस पे, आपके प्रीवियस ईयर्स के Question paper पे। तो तीन साल का जो एल एल बी का Question paper हुआ था वो दो हज़ार तेईस का Question paper आपके सामने है दोस्तों। सौ नंबर दो घंटे का प्रश्न आपसे पूछा गया था और इसमें जो मुख्य बातें हैं उसको मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि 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 इस प्रश्न पत्र का हम्म हाँ, यहाँ पे ऋणात्मक अंक का प्रावधान नहीं है, तो नेगेटिव मार्किंग नहीं है, जो कि यहाँ पे मैं आपसे बताने वाला था। चलिए अगर हम देख लें <clears throat> स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था, आपके जीके का सवाल है दोस्तों। इस तरीके से सवाल आपसे, किस वर्ष महिलाओं को ओलंपिक खेलों में भाग लेने की अनुमति दी गई, तो इस तरीके से आपसे सवाल पूछे जाएंगे। मैं सॉल्व नहीं करूंगा, देखो सॉल्व अलग वीडियोस में करेंगे, उसके लिए मुझे भी मेंटली प्रिपेयर होना पड़ेगा, एक बार पढ़ना पड़ेगा, एक बार देखना पड़ेगा, ठीक है। भारतीय संविधान में वर्णित राज्य नीति निदेशक, सॉरी हाँ, कहने का मतलब ये इस तरीके के सवाल दोस्तों आपसे पूछा जाएगा। तो अगर आप ऑब्वियस सी बात है इंटरेस्टेड हैं एल एल बी में, लॉ में इंटरेस्टेड हैं, तो ये सारे सवाल आपको पढ़ना ही पड़ेगा। निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद की संविधान संशोधन की प्रक्रिया एवं शक्तियों के प्रदान की गई, तो मुझे इतना इसके बारे में तो पता ही नहीं है, बट हाँ जो लॉ वाले बच्चे हैं उनको ज़रूर पता होगा। तो इस तरीके के सवाल आपसे पूछा जाता है। किसने कहा था, था कि लोकतंत्र लोगों की लोगों, ये तो शायद अब्राहम लिंकन ने कहा था, ये ना for the people to the people by the people, ये तो अब्राहम लिंकन ने कहा था जहाँ तक मुझे याद आ रहा है। जी हाँ, तो Suryakant Tripathi Nirala, if I am not wrong, हाँ ये तो सवाल आसान सा लग रहा है। किस हिंदी लेखक को निराला के नाम से, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, ये सवाल आपसे आसान सा है। यहाँ से we the people किस, we the people किसने लिखा था मुझे इतना आइडिया नहीं है। खुशवंत सिंह, न्यायमूर्ति पी एन भगवती, तो जो लॉ के स्टूडेंट हैं, मुझे इस क्वेश्चंस का ध्यान नहीं है, तो मैं एक बार इसको पढ़ूंगा। और इसके आंसर्स भी दोस्तों, जो ये क्वेश्चन पेपर है मैंने अवध यूनिवर्सिटी के वेबसाइट से ही डाउनलोड करी है, तो इसका आंसर की भी है मेरे पास, तो उससे मैं मैच करा के इसको पढ़ के फिर मैं आपको अगले वीडियोस में सॉल्व कराऊंगा ये सारे क्वेश्चन पेपर के। हाँ, एक चीज़ यहाँ पे भूल गया, वो ये था कि लास्ट में आपके बीस बीस नंबर के सवाल हिंदी और इंग्लिश के भी रहते हैं, ठीक है। तो एक नज़र हम उस पर डाल लेते हैं। तो यहाँ से आप देखेंगे कि ये हिंदी के बीस सवाल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। यहाँ से क्वेश्चन नंबर आप इक्यासी से अगर हम बात करेंगे तो यहाँ से आपको बीस सवाल हिंदी में देखने को मिल जाएंगे कि निम्नलिखित में से कौन से विलोम शब्द की दृष्टि एक युग्म गलत है, कौन सा मतलब ऑपोजिट में कौन सा गलत है, विधि, निषेध, आग्रह, विग्रह, ये कौन सा गलत है इस तरीके से। वरुण का विलोम शब्द क्या होता है, ठीक है। निम्नलिखित में से सही विलोम शब्द का युग चुनिए, विलोम शब्द का, तो इस तरीके से। सिमिलरली अगर हम बात करें तो बीस सवाल आपके इंग्लिश के लेवल देख रहे हो, लेवल ठीक ठाक है, मतलब इतना ईजी भी नहीं है, ठीक है। तो इजी हो, हो भी कैसे भाई, आप तो एडवोकेट बनने वाले हैं तो आपके लिए इजी इजी तो हो ही नहीं सकता, ठीक। अगर बीस सवाल की बात करें तो सेवन क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू से अगर आप देखेंगे, सॉरी क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन से अगर आप देखेंगे तो बीस सवाल यहाँ पे आपको इंग्लिश में मिले, ये इंग्लिश में आपको मिलेंगे। तो कहने का मतलब आप देख आपने देखा कि यहाँ पे बीस सवाल आपके हिंदी के रहें और बीस सवाल आपके इंग्लिश के रहें, टोटल चालीस सवाल। सिक्सटी सिक्स साठ सवाल आपके लीगल एप्टीट्यूड की बात करें, जी के की बात करें, इंडियन पॉलिटी की बात करें, तो इससे सवाल रहता है, टोटल साठ सवाल रहते हैं। तो ये किसकी बात हो गई थी, ये हो गई बात एल एल बी की। एल एल बी तो चलो कुछ समझ में भी आया, एल एल एम के बारे में देखते हैं। एल एल एम की अगर हम प्रीवियस ईयर्स की बात करें तो सौ क्वेश्चन सौ नंबर का दो घंटे का पेपर आपका।
आ, इसमें राष्ट्रीय संविधान, ये तो आउट ऑफ सिलेबस होगा मेरे लिए। National commission to review the working of the constitutions के अध्यक्ष कौन थे कौन थे मुझे इतना नहीं पता इसके बारे में, टू बी वेरी ऑनेस्ट। राष्ट्रपति, चलो मतलब जो भी अभी देखेंगे, इसका आंसर की मिलाएंगे, थोड़ा बहुत रिसर्च करेंगे, पढ़ेंगे, उसके बाद मैं आपको अगले वीडियो में इसका सॉल्व करा पाऊंगा। Let's see कि क्या मैं एक भी कोई क्वेश्चन सॉल्व कर पाता हूँ। अरे ये तो मुझे आना चाहिए बट मेरे को ध्यान नहीं आ रहा है। निम्नलिखित संविधान संशोधन के किस संशोधन द्वारा सिक्किम भारतीय राज्यों में सम्मिलित किया गया? शुरू का ही होगा, पाँच और सात में से कोई होगा, मुझे इतना आइडिया नहीं है, सो I can't say anything. हाँ, इसके इंग्लिश और हिंदी की बात करें तो इसमें हिंदी और इंग्लिश के सवाल आपको देखने को नहीं मिलेंगे। टोटली जो आपका जो आपका सिलेबस बताया गया उसी से आपको यहाँ पे सवाल देखने को मिलेगा। देखो क्या अच्छे लेवल का क्वेश्चन आ रहा है, मतलब जो लॉ के स्टूडेंट, क्योंकि देखो एल एल एम करने वाले वही बच्चे होंगे जिन्होंने एल एल बी किया है, तो एल एल बी वाले इजीली बता सकते हैं ना कि which article deal with the provision of the impeachment for the removal of president, ठीक है, कि भारत के राष्ट्रपति को महाभियोग द्वारा किस अनुच्छेद के अंतर्गत हटाया जा सकता है। ये जो जनरल सवाल है ये तो मुझे भी आना चाहिए, लेकिन मैंने पढ़ा नहीं है तो क्या है बताऊँ। <laughs> चलिए दोस्तों, इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। मैं एक काम करूँगा, वन बाय वन करके आपके जो भी इसके आंसर्स की मेरे पास है, मैं इतना लॉ के बारे में जानता तो नहीं हूँ, लेकिन हाँ इसके आंसर की मेरे पास है, तो मैं वहाँ से एक बार मैच करा के खुद पढ़ के समझ के फिर अगले वीडियो में आपके जो सौ सवाल हैं उसको सॉल्व करने की कोशिश की जाएगी। तो एल एल बी और एल एल एम के सौ सौ सवाल, मतलब अलग अलग वीडियोस में हम प्रीवियस क्वेश्चंस को हम देखेंगे। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर आप एल एल बी या एल एल एम में एंट्रेंस एग्जाम देने जा रहे हैं, वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट में बताइएगा ज़रूर कि आप फॉर्म भर रहे हैं कि नहीं भर रहे हैं। बाकी दोस्तों किसी भी समस्या, सुझाव, सलाह के लिए आप मुझे इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको प्रीवियस का क्वेश्चन चाहिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, वहाँ पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। यहाँ पे भी दोस्तों आप यहाँ पे भी मुझे मैसेज कर सकते हैं। यहाँ पे आप मुझे कंफर्टेबल है तो मोबाइल नंबर, नहीं कंफर्टेबल तो जीमेल I D दीजिएगा, मैं आपको वहाँ पे मेल कर दूंगा, आप तक ये प्रीवियस ईयर्स का Question paper पहुंच जाएगा और इस तरीके से आपकी तैयारी में एक छोटी सी हेल्प हो जाएगी मेरी तरफ से। तो मुझे बहुत खुशी होगी क्योंकि यार भविष्य में आप लोग जज बनने वाले हैं, वकील बनने वाले हैं। ऑब्वियसली I wish कि मेरी आपसे ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि अच्छे कामों में लोग डॉक्टर और वकील और पुलिस को याद नहीं करते, मगर फिर भी एक अच्छा संबंध बना रहे। अगर कभी ज़रूरत पड़ी तो मैं आपको कॉन्टैक्ट कर सकता हूँ। आप इतने अच्छे बने, इतने आगे बढ़े, मैं I wish कि कभी अगर मेरी ज़रूरत पड़े तो जज की कुर्सी पर बैठने वाला कहे कि सर मैं अवध यूनिवर्सिटी का एल एल बी स्टूडेंट हूँ, तो मुझे बहुत खुशी होगी। चलिए इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों। आ, मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं, ना केवल एग्जाम के लिए मगर आपके भावी जीवन के लिए भी। एक वकील बड़ा ही आ, अच्छा प्रोफेशन होता है, बड़ा ही सम्मान का प्रोफेशन होता है, और एक वकील ही दोस्तों इस ये वकील एक ऐसा है ना जिस पुलिस जिस सबको डराती है और वकील उनको डरा देता है। तो लॉ और एल एल बी बहुत अच्छा प्रोफेशन है और मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं आपके भविष्य के सारे जीवन के लिए, आगे के लिए, एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए भी, आपके एडमिशन के लिए। ऑल the very best. पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, एक अच्छे एडवोकेट बने, देश की सेवा करें, लोगों के साथ सेवा करें। ठीक है, इस वीडियो में फिलहाल इतने, मिलेंगे अगले वीडियो में, प्रीवियस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।